डबलू टीसी में केसे दी जाते हैं अंक बहुत से क्रिकेट फैन्स के मन में यह स्वाल आता है कि अंक और जीत परतिसद यह क्या फोर्मूला है और किस तरह से अंक नहीं दरित के जाते हैं अगर कोई टीम जीत दरज करती है तो उसे 12 अंक दे जाते हैं वहीं अगर मेच ड्रो रहता है तो 4-4 अंक दे जाते हैं वहीं टाई होने पर 6-6 अंक बढ़े जाते हैं हारने वाली टीम को कोई भी अंक नहीं दे जाते हैं इसके बाद अगर जीत परतिसद की बात करें तो उस जीतना ही होगा अगर टीम इंडिया एहमदाबाद टेस्ट जी जाती है तो फिर स्रिलंगा की टीम की जीत हार का असर अंक तालिका पर तो पड़ेगा लेकिन बारतिय टीम को इससे कोई फ्रक नहीं पड़ेगा और बारतिय टीम फाइनल में एंट्री कर जाएगी